तो guys Indian Bikes Driving 3D का नए अपडेट आ चुका है और इस नए अपडेट के अंदर काफी सारे नए चीट कोर्स को भी एड़ किया गया है जिनके बारे में आपको अब तक पता नहीं चल पाया होगा तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको नए अपडेट के अंदर एड़ किये गए सारे निव चीट कोर्स बताने वाला हूँ और साथ ही मैं आपको कुछ ऐसे सिक्रेट चीट कोर्स भी बताऊंगा जिनको आपने पहले इस घीम के अंदर कभी भी नहीं देखा होगा और मैं आपको इंडियन बाइस ड्राइविन देडी के सारे पुराने और नए चीट कोर्स भी बताऊंगा तो फटावर से वीडियो को शुरू करते हैं और उन सारे चीट कोर्स को देख लेते हैं तो नए अपडेट के अंदर सबसे पहला चीट कोर्री जो हमें मिलता है वो है एक नए बोट काशीट कोर्स इस बोट को को आप सिर्फ इस वाले समंदर की अंदर ही चला सकते हो और इस बोट का चीट कोर्स है वह है 3001 और जब आप 3-001 डैयल करोगे तो आपके सामने एक ब पर क्लिक करना है और आपके सामने बहुत सारे कलर्स आ जाएंगे तो इन में से आपको जो भी कलर अच्छा लगता है वो आप इस बोट के उपर लगा सकते हो उसके बाद आप इस बोट को बड़े आराम से समंदर के अंदर जला सकते हो और इस बोट की जो स्पीड है वो भी स्पीड होने वाली है और इस बोट के अंदर एक बहुत ही अमेजिंग सा फीचर एड़ किया गया है और वो है इसका सेकंड कैमरा जब आप इसका कैमरा एंगल चेंज करोगे तब आपको कुछ ऐसा कैमरा एंगल मिलना वाला है जो की बहुत ही जादा अमेजिंग दिखता ह और आप चाहो तो इस बोट को गेम के अंदर किसी भी जगह पर स्पॉन कर सकते हो लेकिन हाँ गाईज आप इस बोट को सिर्फ समंदर के अंदर ही चला सकते हो और आप इस बोट को किसी भी वैपन से डिस्ट्रॉई भी कर सकते हो तो गाईज अब मैं आपको नए डायनसौ रप्टर का चीट कोड़ बता देता हो जिसे आप राइड नहीं कर सकते हैं तो इस वाले वैलासी रप्टर का चीट कोड़ होने वाला है 50 और इस चीट कोड़ को एक्टिवेट करने के बाद जो वैलासी रप्टर स्पॉन होगा वो सिर्फ मैप के अंदर गूंता रहेगा या अब ऐसा नहीं है अब आप गेम के अंदर किसी भी जगह बर एक टी रैक्स को स्पॉन कर सकते हो और आप चाहो जितने टी रैक्स को स्पॉन कर सकते हो और उन्हें आप किसी भी वैपन से मार भी सकते हो अगली डाइनसौर का चीट कोड़ है 52 और इस चीट कोड़ को एक्ट 3 और ये डायनसौर गेम का सबसे बड़ा डायनसौर है तो साथ ही ये वाला जो डायनसौर है ये इतना ख़तरनाग भी नहीं है और आप इस डायनसौर को भी जितनी बार चाहो, उतनी बार गेम के अंदर Inspawn कर सकते हों और इस डायनो को भी आप किसी भी weapon से मार भी सकते हो लेकिन गाइस अगर आप इस dino की neck के उपर fire करोगे तो इसको damage नहीं होगा तो गाइस एक बार मैं आपको जल्दी से सारे डाइनसौर्स की cheat codes बता देता हूँ तो सबसे पहली cheat code है 5050 इससे आप game के अंदर एक velocity raptor को spawn करके राइड कर सकते हो फिर है 50 जिससे game के अंदर एक NPC velocity raptor spawn हो जाएगा उसके बाद है 51 और इस cheat code से एक T-rex spawn हो जाएगा फिर है 52 और ये cheat code एक नए डाइनसौर को spawn करेगा जिसका नाम है Spinosaurus उसके बाद है 53 और इस cheat code से एक और नए डाइनसौर spawn हो जाएगा जिसका नाम है Brachiosaurus तो guys अब मैं आपको दो bikes के cheat codes बता देता हूँ जिनका model इस अपडेट के अंदर replace कर दिया गया है तो पहला cheat code होने वाला है 5000 जिसको activate करने के बाद आपके सामने अब इस वाले model की एक bike spawn हो जाएगी और जब आप इसे first person mode के अंदर चलाओगे तो आप clearly देख सकते होगे इसका speedometer अब काम नहीं करता है और इस bike की speed है वो भी बहुत कम हो चुकी है दूसरी bike का cheat code है 0015 जिसे dial करने के बाद आपको अब इस वाले model की bike मिलने वाली है और इसे भी जब आप first person mode के अंदर चलाते हो तब आपको इसका speedometer भी काम करता हुआ अब नहीं दीखेगा और इस bike की speed भी बहुत कम हो चुकी है अब उस cheat code को देख लेते हैं जिसका सभी को बहुत time से इंतजार था और वो cheat code होने वाला है एक नई कार के लिए और उस कारता नाम है थार तो सबसे पहने यहाँ पर एक पुरानी थार को spawn कर देते हैं और इस थार का cheat code होने वाला है 9090 और जब आप 9090 डायल करोगे तब आपके सामने एक थार spawn हो जाएगी जिसका नाम अब change करके थार modified रख दिया गया है और इस थार के अंदर ज्यादा कुछ भी changes नई किये गये हैं ओके अब नई थार का cheat code भी देख लेते हैं ओके अब इसका interior देख लेते हैं और साथ ही हम इसे चला कर भी देखने वाला है तो guys इसका interior जो है वो पुरानी वाली थार से ज़ादा अलग नहीं है और जब हम इसे चलाते है तब हमें बता चलता है कि भाई इसका इस प्रियोमेटर तो काम ही नहीं करता है और इस नहीं थार की जो speed है वो भी पुरानी वाली थार जितनी है यानि कि इसकी speed भी normally है और आप इस थार का color भी अपने मन मुताबिक change कर सकते हो और जब आप इसे destroy करोगे तब आपको ये वाला animation दिखने वाला है अब ही मैं आपको एक special cheat code बताने वाला हूँ जिसको activate करने के बाद आप literally एक dog को ride कर पाऊगे तो वो cheat code है 600 और इस cheat code को activate करने के बाद आपके सामनी एक dog spawn हो जाएगा जिसको आप literally ride कर सकते हो तो इसे ride करने के लिए आपको बस इसके थोड़े से pass चले जाना है और वहाँ पर आपको एक button मिल जाएगा अची से press करके आप इस dog को ride कर पाऊगे और guys यह dog कोई normal log नहीं है बलकि इस dog से अब आप gain के अंदर वाले किसी भी NPC को मार वी सकते हो आपको बस किसी भी एक NPC के पास जाना है और उस NPC के पास खड़े होकर आपको punch वाले button को press करना है और जब आप इस dog के उपर बैट कर camera angle change करोगे तब आपको एक बहुती बढ़िया और stable camera angle मिलने वाला है ओके यह तो थी नई update की सारी नई cheat course लेकिन आप मैं आपको game के सारे vehicles की cheat course बता देता हूँ जिनके बारे में आपको अब तक पता नहीं होगा और इन सारे cheat course के अंदर मैं आपको नई पुरानी और special cheat course भी बताने वाला हूँ तो फड़ावर से उन सारी cheat course को देख लेता है तो guys पहली category के अंदर हम game के अंदर वाली सारी cars की cheat course देखने वाला है तो पहली cheat code है 888-0 जिससे आपको एक hammer car मिलेगी फिर है 3100 ये है एक नई car का cheat code जिसका नाम है ballero उसके बाद है 2224 इस cheat code से आपको एक super car मिलेगी जिसका नाम है supra फिर है 8123 और ये भी एक super car का cheat code है जिसका नाम है mustang उसके बाद है 8881 और ये है एक super car का cheat code जिसका नाम है Ferrari फिर है 2020 और ये है एक SUV कार का चीट कूर्ड जिसका नाम है Endeavor उसके बाद है 1001 ये भी एक SUV कार का चीट कूर्ड है जिसका नाम है Alexander उसके बाद है 300 जिससे आपको एक वंडर कार मिलने वाली है जिसका नाम है Tarzan उसके बाद है 40000 इससे आपको एक और सुपर कार मिलेगी जिसका नाम है Porsche फिर है 333 जो की है एक SUV कार का चीट कोर जिसका नाम है Scorpio Classic उसके बाद है 444 जिससे आपको एक और SUV कार मिलेगी और इसका नाम है Scorpio S11 फिर है 1000 जो की है एक और SUV कार का चीट कोर जिसका नाम है Fortuner उसके बाद है 2000 और इससे आपको एक लगजरी कार मिलेगी जिसका नाम है Rolls Royce फिर है 6666 और इससे आपको एक SUV कार मिलेगी जिसका नाम है Range Rover उसके बाद है 800 जोकी है एक Hypercar का Cheat Code जिसका नाम है Bugatti V2 फिर है 900 और इससे आपको एक Supercar मिलेगी जिसका नाम है Kony Zack फिर है 500 और इस Cheat Code से आपको एक और Supercar मिलेगी जिसका नाम है Audi उसके बाद है 3333 जोकी है एक और Supercar का Cheat Code और उसका नाम है Lamborghini फिर है 700 जिससे आपको मिलेगी एक और सूपर कार और इसका नाम है Lamborghini V2 उसके बाद है 9090 और इससे आप एक modified थार को spawn कर सकते हो फिर है 9191 और ये है एक normal थार का cheat code और अब बढ़ते हैं अपनी अगली category की तरफ जो की होने वाली है सारी bikes की cheat code तो पहले bike है Super Splendor जिसका cheat code है 6021 उसके बाद है 4050 जो की है एक Apache bike का cheat code फिर है 999 जिससे आपको एक Yamaha VMAX मिलने वाली है उसके बाद है 888 और ये है Yamaha FZ10 का cheat code उसके बाद है 777 जिससे आपको मिलेगी एक Ducati bike फिर है 666 इससे आपको मिलेगी एक TNT bike उसके बाद है 600 और इससे आपको मिलेगी एक Tron bike फिर है 400 जो की है ZX 10R बाइक के लिए उसके बाद है 888 इससे आपको मिलेगी Duke 1290 फिर है 777 जो की है Duke 200 का चीट कोड उसके बाद है 5555 और इस चीट कोड से आप गेम के अदर एक Ghost Rider बाइक को Spawn कर सकते हो उसके बाद है 0015 और ये है Yamaha R15 के लिए फिर है 0000 और इससे आपको एक Hero Pleasure ले सकते हो उसके बाद है 5000 ये है एक Pulsar 200 बाइक के लिए फिर है 3000 जिससे आपको मिलेगी एक Kawasa की Ninja H2R बाइक उसके बाद है 7000 और इससे आपको मिलेगी एक Hayabusa बाइक उसके बाद है 9000 जो की है एक Splendor बाइक के लिए फिर है 9999 और इससे आपको मिलेगी एक bullet bike उसके बाद है 1190 जो की है एक नई KTM bike के लिए फिर है 4215 और इससे आप एक Duke bike ले सकते हो उसके बाद है 1210 ये है एक normal KTM bike के लिए फिर है 1211 और इससे आपको मिलेगी एक Pulsar bike उसके बाद है 2222 जो की है एक ATV का cheat code फिर है डबल वन डबल वन और इससे आप एक cycle को spawn कर सकते हो उसके बाद है डबल फोर डबल फोर और ये है एक कूबरा बाइक का cheat code तो guys ये थी सारी bikes की cheat code और अब बढ़ते हैं अपनी अगली category की तरफ जो की होने बाली है सारी trucks की cheat code तो पहली cheat code है 6667 और ये है एक JCP का cheat code जिसे आप पूरी तरह से control भी कर सकते हो उसके बाद है 4040 और इस cheat code से आपको एक army का tank मिलने वाला है फिर है 1212 इससे आप एक normal truck spawn कर सकते हो उसके बाद है 01212 और इस cheat code से आप एक truck with trailer को spawn कर सकते हो फिर है 606 और इससे आपको मिलेगा एक fire truck तो कैज हमने सारे trucks के cheat code भी देख लिया है और अब बढ़ते हैं अपनी अगली category की तरफ जू कि होने वाली है सारी monster truck की cheat code तो पहली cheat code है 0100 जिससे आपको एक police car का monster version मिलने वाला है फिर है 0101 इससे भी आपको एक police car का monster version मिलेगा लेकिन इस बार आपको एक SUV car का monster version मिलने वाला है उसके बाद है 09090 जो की है थार का monster version फिर है 0300 जो की है तारजन car का monster version फिर है 01000 जिससे आपको एक fortunate car का monster version मिलने वाला है उसके बाद है 03333 ये है एक Lamborghini car का monster version फिर है 0900 ये है कुनिक्स एक का मॉस्टर वर्जन उसके बाद है 0700 ये है लेंबोर कीडी V2 का मॉस्टर वर्जन और वाइट गाइज अब बढ़ते हैं अगली केटेगरी की तरफ जिसके अंदर हम सारे flying vehicles के cheat course देखने वाला है तो सबस्ब पहला cheat code है 555 ये है एक छोटे airplane का cheat code उसके बाद है 8000 और इससे आपको मिलेगा एक helicopter फिर है 320 जिसको activate करने के बाद आप एक jetpack ले सकते हो उसके बाद है 330 जो की है एक mini jetpack का cheat code तो guys हमने game के सारे vehicles के cheat code देख लिये है और अब मैं आपको सारे animals के cheat code बता देता हूँ तो पहला cheat code होने वाला है 5050 जिससे आप एक velociraptor को spawn करके उसको ride कर सकते हो उसके बाद है 200 जो की है एक horse का cheat code और इस horse को भी आप ride कर सकते हो फिर है 600 और ये है एक dog का cheat code और अब आप इस dog को भी ride कर सकते हो उसके बाद है 50 जो की है एक NPC velociraptor का cheat code फिर है 51 जिससे आप एक T-re चीटकूर आपको के बारे में पता चल गया होगा और हम इसके अगले पार्ट के अंदर तो अगर आपने वीडियो को अब तर लाइक नहीं किया है तो वीडियो को वड़ावर से लाइक कर दो और चैनल को अभी सब्सक्राइब करके रख दो ताकि आप इसका अगला पार्ट भी देख सको वना आप RJS Tool के काफी सारे सिक्रेट चीट कूर्स को मिस कर जाओगे बाकि मैं मिलता हूँ आपको नेट्स वीडियो के अंदर Till then take care and thank you very much for watching